नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Audichya exam preparation में। साथियों, आज मैं आपको बताऊंगा कि ctet में संस्कृत भाषा के यदि आपने चयन किया है तो आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, क्या-क्या माध्यम होगा आपकी पढ़ाई का। तो साथियों, ctet में संस्कृत भाषा विषय का पूरा का पूरा सिलेबस इस वीडियो के अंतर्गत मैं चर्चा करूंगा कि क्या-क्या पढ़ना है आपको। तो साथियों, वीडियो के साथ बने रहिए अंत तक। साथियों, जब आप ctet का पेपर देने जाएंगे तो पाएंगे वहां कि ctet में संस्कृत पैराग्राफ आता है और शिक्षण शास्त्र, संस्कृत शिक्षण शास्त्र आता है। तो साथियों, संस्कृत पैराग्राफ जो होता है उसमें से गद्यांश एक आएगा, एक पद्यांश आएगा। तो गद्यांश में से आपको करने होंगे 7 से 9 मार्क्स के गद्यांश के क्वेश्चन होते हैं। एक गद्यांश दिया होगा, अपठित गद्यांश दिया होगा, उसको पढ़ने के बाद आपको प्रश्न हल करने होंगे। उस प्रश्न की क्या प्रकृति होगी अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। साथ ही साथ साथियों, पद्यांश आएगा। पद्यांश में भी जैसे श्लोक हो सकता है, कोई भी दोहा हो सकता है या कोई भी काव्य रचना हो सकती है, उसका आपको अर्थ निकाल करके एक पैराग्राफ दिया होगा, अपठित पैराग्राफ दिया होगा, उसका अर्थ निकाल कर उससे प्रश्न बनेंगे, उस प्रश्न को कैसे हल करना है यह भी बताऊंगा इस वीडियो के अंतर्गत। साथियों, प्रश्न की प्रकृति क्या होती है इस पर अगर हम चर्चा करें तो हम पाएंगे कि पैराग्राफ पहले तो क्या होता है, अर्थ से संबंधित पैराग्राफ होगा, उसको आपको अर्थ निकालना होगा। तो देखेंगे कि वहां पर पैराग्राफ से संबंधित कुछ प्रश्न पूछ लिए जाएंगे जो 2 से 3 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। जैसे कि आपसे पूछ दिया जाएगा कि जैसे कि कोई पैराग्राफ है, कर्पूर पटको नाम के पिछली बार पैराग्राफ आया था, तो पूछ लिया जाएगा कि कर्पूर पटक कौन था, मतलब पैराग्राफ से संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। दूसरा आती है बात कि एक उसी पैराग्राफ से एक शब्द उठाया जाएगा, उसी पैराग्राफ से एक शब्द उठाया जाएगा, या हो सकता उस पैराग्राफ का कोई ऐसा शब्द हो जिसका पर्यायवाची या विलोम शब्द उठा लिया जाए, उससे पूछ लिया जाए कि ये कौन सी विभक्ति का है, कौन से वचन का है। अब आती समस्या साथियों व्याकरण की, तो आपको साथियों पढ़ने पड़ेंगे 5 तरीके के शब्द रूप। राम का पढ़ना पड़ेगा, फल का पढ़ना पड़ेगा, रमा का पढ़ना पड़ेगा, हरि का पढ़ना पड़ेगा, गुरु और पिता का। ये 5 आपको शब्द रूप पढ़ते ही आप संस्कृत पैराग्राफ जो 2 पैराग्राफ आते हैं उसमें से आप 2 से 3 मार्क्स अपने पक्के कर लेंगे, 2 से 3 मार्क्स आपके पक्के हो जाएंगे। अब साथियों बात आती है कि धातु रूप से, एक पैराग्राफ से एक क्वेश्चन धातु रूप से बनेगा, एक गद्यांश में पूछा जाएगा, एक पद्यांश में पूछा जाएगा। तो साथियों धातु रूप में आपको पठ धातु पढ़नी है। पठ धातु के पांचों लट लकार पढ़ने हैं, लट लकार, लोट लकार, लट लकार, एक विधिलिंग लकार, ये पांचों लकार आपको पढ़नी पड़ेंगी पठ धातु की। यदि आप पठ धातु की लकार पढ़ लेंगे तो आप चाहे गम की पूछ लिया जाए, गच्छत गच्छता गच्छन्ति पूछ लिया जाए, चाहे भवति भवता भवन्ति पूछ लिया जाए, कुछ भी पूछ लिया जाए, आप पठ धातु को पढ़ने के बाद उसको कर पाएंगे। साथियों इसी के साथ साथ आपको पढ़ना पड़ेगा सर्वनाम शब्द संबंध शब्द रूप, जो मैं, वह, तुम, ये तीन होते हैं। युष्मद, सातौते, तम तौ, तान, इस टाइप से आपको पढ़ना पड़ेगा, या अहम, आवाम, वयम, इस टाइप से आपको पढ़ने पड़ेंगे शब्द रूप। साथियों इसी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज से मैं आपको लेक्चर प्रोवाइड कराऊंगा, जो भी ये मैं आपको कंटेंट बता रहा हूं, इस सारे कंटेंट से एक एक टॉपिक बाय टॉपिक आपको हमारे चैनल पर वीडियोस मिलेंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन में जो ऑल वाला टिक है उस पर क्लिक कर लीजिए, ताकि हमारी जितनी भी वीडियोस आ सकें वह आपको सबसे पहले notification मिल सके। साथियों अब साथियों इसी पैराग्राफ से एक क्वेश्चन और बनेगा, प्रत्यय संबंधित क्वेश्चन बनेगा, एक गद्यांश में बन जाएगा, एक पद्यांश में बन जाएगा। तो दो मार्क्स प्रत्यय भी आपको देगा, और प्रत्यय बहुत ही इजी है, टफ नहीं है प्रत्यय। जब मैं आपको समझाऊंगा तो आपको लगेगा कि प्रत्यय कितना इजी है। और साथियों समास से एक आएगा, एक संधि विच्छेद से। तो हम देख क्या रहे हैं, हमको क्या पता चला, आप देखिए ध्यान से देखिए, इतना जो भी मैंने आपको बताया है इसमें देखिए, अगर आप पैराग्राफ का अर्थ नहीं भी निकाल पा रहे हैं, देखिए समझिए बात को, यदि आप पैराग्राफ का अर्थ नहीं भी निकाल पा रहे हैं, यदि आपने ये पांच शब्द रूप पढ़ लिए, पट, पट धातु पढ़ ली, सर्वनाम प्रत्यय समास संधि पढ़ लिया, तो आप पंद्रह में से आठ से नौ मार्क्स अपने गेन कर सकते हैं विदाउट पैराग्राफ का अर्थ निकाले। यदि आपको संस्कृत भाषा में दिक्कत भी आ रही है तब भी आप आठ से नौ मार्क्स अपने अच्छे से गेन कर सकते हैं। यदि थोड़ा बहुत भी अर्थ निकाल लिया तो आप पंद्रह में से बारह मार्क्स गेन कर ले जाएंगे सिर्फ पैराग्राफ से। तो साथियों इसी के साथ साथ मैं आपको और बताता हूं कि संस्कृत शिक्षण शास्त्र में कौन-कौन से टॉपिक हैं और ये टॉपिक आपको कैसे पढ़ने हैं और इनके नोट्स आपको कहाँ से मिलेंगे, सभी कुछ विस्तृत तरीके से बताने वाला हूँ आपको। साथियों भाषा कौशल संस्कृत में पहला टॉपिक है, भाषा कौशलम के नाम से पूछा जाए या भाषा कौशला के नाम से पूछा जाए, मतलब विभक्ति रूप से कैसे भी बदल दिया जाए, आपको याद रखना है कि भाषा कौशल टॉपिक है। उसमें सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना जो होता है हिंदी में, वही यहाँ हो जाता है श्रवणम, पठनम, लेखनम, संभाषणम, बस अंतर इतना है। और बहुभाषिकता दूसरा टॉपिक है। तीसरा भाषा अधिग्रहणम एवं अधिगमम। तो अधिग्रहण जो अर्जन होता है, हिंदी में आपने पढ़ा होगा, यदि हिंदी शिक्षण शास्त्र पढ़ा होगा भाषा अर्जन, तो वही यहाँ पे अधिग्रहण हो जाता है। भाषा अधिग्रहण एवं अधिगम कॉन्सेप्ट वही रहता है। साथियों, इसी के साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Telegram group का लिंक दिया गया है, वहाँ पे जाइए और ज्वाइन हो जाइए। जो कुछ भी मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ वहाँ मैं इस सभी की पीडीएफ डाल देता हूँ, आप वहाँ जा कर के जुड़ जाइए साथियों। और साथ ही साथ यदि आपको कोई भी वीडियो मिस हो गई है तो वहाँ भी मैं शेयर कर देता हूँ वीडियो, तो आप जा कर के यदि हमसे जुड़े रहेंगे तो वीडियो को पाते रहेंगे। और साथियों, अब आती बात अधिगम अक्षमता, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो दो मार्क्स आपको हर बार देके जाता है, कोई भी सॉल्व पेपर उठा के देख लीजिए। संस्कृत भाषा में, संस्कृत शिक्षण शास्त्र में अधिगम अक्षमता आती है। और सबसे अच्छी बात क्या है इस टॉपिक की कि डिसलेक्सिया को संस्कृत में हम कन्वर्जन डिसलेक्सिया ही लिखेंगे, डिसग्राफिया को डिसग्राफिया ही लिखेंगे, और सिर्फ और सिर्फ चार ही इसमें अधिगम अक्षमताएं पूछी जाती हैं। जैसे कि CDP में हमको पूछने को मिल जाता है कि डिसग्राफिया, डिस्थीमिया, डिस्मोर्फिया, लेकिन जब संस्कृत भाषा की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ चार आते हैं, डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिस अग्लेक्सिया, अलेक्सिया, अग्रेफिया और साथ ही साथ साथियों डिस्कैलकुलिया। इतने ही चीज़ें हमको पढ़नी होती हैं। अब साथियों नेक्स्ट टॉपिक की तरफ अगर हम आते हैं तो देखते हैं समावेशी कक्षा को आपको पढ़ना पड़ेगा। CTET पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संस्कृत पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005, जिसको आप सभी लोग एनसीएफ 2005 के भी नाम से जानते हैं, यह भी संस्कृत भाषा में आता है। साथियों मैं बार बार कह रहा हूं, आज से लेक्चर आपको मिलेंगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि वीडियो अच्छा लगा, बेनिफिशियल लग रहा हो तो साथियों एक लाइक हमको दीजिए। भाषा विकास, कौन कौन से भाषा विकास, भाषा का विकास कैसे कर सकते हैं, अवसर प्रदान करके, जैसे प्रयोग करके, अभिव्यक्ति करके, इस ये सब चीज़ें हैं, इससे भाषा का विकास किया जाता है। और कहानी कथन का क्या मतलब है, कविता प्रयोजन का क्या अर्थ है, ये सारे टॉपिक थे संस्कृत शिक्षण शास्त्र के। धन्यवाद साथियों, उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Audichya exam preparation आपके ctet एग्जाम में पास होने की शुभकामनाएं करता है, कामना करता है। धन्यवाद साथियों।